हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर ANUPRITAMISHRA. आप ANUPRITAMISHRA'S ELECTRICALENGINEERING के चैनल पर ELECTRICALMACHINES में थ्री फेज induction motor पढ़ रहे हैं और पिछले 3-4 वीडियोस से मैं इक्विवेलेंट circuit पढ़ा रही हूँ थ्री फेज induction motor का, जिसमें नॉर्मल मैंने इक्विवेलेंट circuit कैसे डिराइव करते हैं उसकी 6-7 स्टेप्स बताई थी। उसके बाद मैंने लास्ट वीडियो से analysis of equivalent circuit of three phase induction motor बताया था। एनालिसिस का मतलब हम फाइंड कर सकते हैं करंट, स्पीड, लॉसेस, Torque, ये सारी चीज़ें पता करना इक्विवेलेंट circuit की मदद से एनालिसिस ऑफ इक्विवेलेंट circuit कहलाता है। ये एनालिसिस ऑफ इक्विवेलेंट circuit का पार्ट 2 समझिए। और यहाँ पर मैं मेनली बात करने वाली हूँ जनरलाइज Torque, स्टार्टिंग Torque और मैक्सिमम Torque की। लास्ट वीडियो में भी मैंने जो Torque का एक्सप्रेशन डिराइव किया था under analysis of equivalent circuit of three phase induction motor, वो जनरलाइज Torque जो था वो E1 voltage के रिस्पेक्ट में था। यहाँ का वोल्टेज E1 हुआ करता था, तो इस E1 के रिस्पेक्ट में मैंने मतलब हमारा Torque का एक्सप्रेशन लास्ट वीडियो वाला इस E1 पर डिपेंडेंट होता था। आज मैं आपको थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit डिराइव करके बताऊंगी इस पर्टिकुलर इक्विवेलेंट circuit का, मतलब थ्री फेज induction motor का जो इक्विवेलेंट circuit है उसका थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit हम डिराइव करेंगे और उससे मैं Torque का एक्सप्रेशन निकाल के बताऊंगी जो कि डिपेंडेंट होगा सप्लाई वोल्टेज पर और फ्रिक्वेंसी पर, और इससे हमें एनालिसिस करना और आसान हो जाएगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। मैं अगर ये इक्विवेलेंट circuit जो लास्ट वीडियो तक हमने पढ़ा था, जिसमें मैंने शंट ब्रांच में से RO को रिमूव कर दिया था, ये कहते हुए कि जो हीट लॉस होता है स्टेटर कोर लॉसेस की वजह से स्टेटर ड्रम में या स्टेटर मैग्नेटिक मटेरियल में वो कांस्टेंट होता है, तो उसे हम बाहर कर सकते हैं, जब ज़रूरत होगी हम लॉसेस के फाइंडिंग्स में उसको इंक्लूड कर लेंगे। ये सारी चीज़ें बताई थी। तो शंट ब्रांच में सिर्फ और सिर्फ हमने X0 रखा था जो कि करंट कैरी कर रहा है I0, और ये I0 current जो होता है इसको हम निगलेक्ट नहीं कर सकते, इस ब्रांच को हम निगलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये 30 to 40% of full load current होता है। ये सारी चीज़ें मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताई थी। अब ये जो circuit है जिसमें ये पूरा पार्ट रोटर का है, ये रोटर कॉपर लॉसेस को रिप्रेजेंट करता है, ये मैकेनिकल लोड को रिप्रेजेंट करता है, ये रोटर में होने वाले मैग्नेटिक इवेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये सारी चीज़ें स्टेटर से रिलेटेड है। तो स्टेटर और रोटर साइड को मैं AB terminal के लेफ्ट साइड मतलब स्टेटर की बात कर रही हूँ और AB terminal का राइट साइड मतलब रोटर की बात कर रही हूँ। इस तरीके से मैं अभी इस circuit को ले रही हूँ। अब इस circuit पर मैं थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit फाइंड करूंगी। इसका स्टेटर पोर्शन का मैं थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit फाइंड करूंगी और स्टेटर का थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit फाइंड करना मतलब AB terminal को ओपन circuit कर देना पड़ेगा। आप मेरा थेवेनिन्स circuit से रिलेटेड थ्योरेटिकल वीडियोस को देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक डाल दूंगी, तो आपको समझ में आ जाएगा कि जिस भी circuit का हमें थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit निकालना रहता है उस circuit में हम लोड को रिमूव कर देते हैं। तो ये रोटर मतलब हमारे लिए लोड का काम कर रहा है, और इसको ओपन circuit करने का सीधा सा मतलब ये है कि यहाँ से बहने वाले करंट को जीरो कर देना, मतलब मैं I2 dash को जीरो कर दूंगी। इसका मतलब ये circuit पूरा ओपन हो गया है, AB terminal open हो चुका है, क्योंकि इस रास्ते का करंट ही नहीं बह रहा है। ओपन होना मतलब क्या है, वायर्स ब्रेक कर देना या कनेक्शन ब्रेक कर देना ताकि करंट ना फ्लो हो पाए। तो मैं AB terminals को ओपन कर रही हूँ, मतलब मैं सीधा सा कह रही हूँ इलेक्ट्रिकली कि मैं I2 dash को जीरो कर दे रही हूँ। जब ये ओपन हो जाएगा तब स्टेटर का इक्विवेलेंट circuit अक्रॉस AB हम फाइंड कर सकते हैं, मतलब लोड मैंने हटा दिया है या मैंने I2 dash को जीरो कर दिया है, ये मीनिंग है। तो देखिए यहाँ पर मैंने AB terminal से रोटर वाले पार्ट को डिस्कनेक्ट कर दिया है, मतलब I2 dash को जीरो कर दिया। अब मेरा ये जो स्टेटर का पोर्शन है इसका मैं equivalent Thevenin's equivalent circuit find करूंगी। थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit फाइंड करना मतलब ऐसा circuit फाइंड करना जिसमें एक वोल्टेज सोर्स हो, जो कि ये VTH voltage source होता है, मतलब ओपन circuit टर्मिनल AB के बीच का जो वोल्टेज अपीयर हो रहा है इस circuit की वजह से, वो वोल्टेज हमारा थेवेनिन्स इक्विवेलेंट वोल्टेज होगा थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit का। उस थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit में तो ये रखा है। साथ में इस पर्टिकुलर circuit में सारे वोल्टेज सोर्सेस को हम जीरो कर देंगे, मतलब शॉर्ट कर देंगे। तो इस वोल्टेज सोर्स को जैसे ही मैं शॉर्ट कर दूंगी और यहाँ से ओपन circuit AB terminal से अंदर झांकने पर मुझे जो इम्पिडेंस नजर आएगा, जिसे मैं ZTH impedance बोल सकती हूँ, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट इम्पिडेंस बोल सकती हूँ, वो थेवेनिन्स इक्विवेलेंट इम्पिडेंस जो होगा वो थेवेनिन्स वोल्टेज के साथ सीरीज में होगा। मतलब ये जो वोल्टेज है, सॉरी ये जो इम्पिडेंस है वो थेवेनिन्स इम्पिडेंस है, ये रेजिस्टेंस और ये रिएक्टेंस का कॉम्बिनेशन जो है वो ZTH कहला रहा। तो ये मेरा AB terminal का लेफ्ट साइड वाला जो भी circuit है उसका थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit मैंने बना लिया है, VTH AB के बीच का ओपन circuit टर्मिनल वोल्टेज जिसको मैं VTH बोल रही हूँ, और इस पर्टिकुलर circuit को हम डीएक्टिवेट कर देंगे, मतलब वोल्टेज सोर्स को हम शॉर्ट कर देंगे, जीरो कर देंगे। तो AB terminal के बीच में इस वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट करने के बाद जो भी इम्पिडेंस नजर आएगा उसे हम ZTH बोलेंगे, और ये ZTH हम VTH के साथ सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। तो हमारा AB का लेफ्ट साइड वाला circuit AB के इस लेफ्ट वाले circuit से रिप्लेस हो जाएगा, जो कि थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit होगा।
अब AB के राइट वाला circuit एज it is वापस कनेक्ट कर देंगे हम, मतलब ये जो circuit है लोड जो है उसको मैंने वापस से कनेक्ट कर दिया। अब ये R2 dash by S को मैं R2 dash और R2 dash 1 minus S upon S लिखूं। आपको मालूम है इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो होता है सम, वो R2 dash by S है। तो यहाँ पे मैंने R2 dash by S लिख दिया इन दोनों की जगह, और यहाँ पे दोनों को सेपरेट फिर से ड्रॉ कर दिया, कोई हर्ज नहीं। पर मैंने इक्विवेलेंट circuit, स्टेटर का इक्विवेलेंट circuit ये वाला ड्रॉ कर दिया और वापस रोटर लोड को, रोटर को मैं लोड बोल रही हूँ, उसको वापस से मैंने कनेक्ट कर दिया। तो ये पूरा इस इक्विवेलेंट circuit का ये पूरा थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit हो गया है। AB के लेफ्ट वाले का थेवेनिन्स इक्विवेलेंसी निकाल ली हमने और राइट को मैं लोड बोल रही हूँ तो लोड को वापस मैंने कनेक्ट कर दिया। अब मैं I2 dash, इसमें से बहने वाले करंट को अपन क्या बोलते थे, I2 dash. तो अभी भी ये और ये circuit बेटा डिफरेंट होने के बावजूद भी इनका बिहेवियर सेम रहेगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट है, दोनों एक जैसे। दोनों के एक जैसे का मतलब ये है कि यहाँ लोड से जितना करंट बह रहा है वही करंट यहाँ पर भी लोड से बहेगा। ये सारी चीज़ें मैंने theory of Thevenin's equivalent circuit में बता चुकी हूँ। तो I2 dash यहाँ से भी बह रहा था R2 dash और R2 dash 1 minus S upon S से, तो सेम यहाँ पर भी I2 dash बहे। इस circuit को देखते हुए मैं I2 dash का एक्सप्रेशन आसानी से फाइंड कर सकती हूँ और वो होगा VTH divided by this entire impedance, मतलब RE1 VTH divided by RE1 plus R2 dash by S, इन दोनों को मिला के R2 dash by S बोल रही हूँ। तो RE1 plus R2 dash by S total resistance part हो जाएगा इंपिडेंस का, और रिएक्टिव पार्ट हो जाएगा XC1 plus X2 dash. ऐसे करके मैं करंट के एक्सप्रेशन को फॉर्म कर सकती हूँ। मैं करंट का एक्सप्रेशन अगर लिखने जाऊं फेजर फॉर्म में तो I2 dash मुझे मिलने वाला है VTH divided by, VTH भी मेरे लिए फेजर है, ये भी फेजर है VTH, और डिवीजन में मैं ले रही हूँ RE1 ये वाला प्लस इन दोनों को मिला के R2 dash by S, ये मेरा रेजिस्टिव पार्ट हो गया इस पूरे इंपिडेंस का, plus J XC1 plus X2 dash, XC1 plus X2 dash, ये मेरा I2 dash का एक्सप्रेशन हो जाएगा इस इक्विवेलेंट circuit को देखते हुए। ठीक है, पर बेटा VTH कैसे निकलेगा और ZTH कैसे निकलेगा वो और बता देती हूँ। VTH जो है वो ओपन circuit वोल्टेज है A और B के बीच में, मतलब सीधा सा देखिए X0 के अक्रॉस जो भी वोल्टेज अपीयर होगा वो आपका VTH हो जाएगा या ओपन circuit वोल्टेज हो जाएगा। तो X0 के अक्रॉस कितना वोल्टेज अपीयर होगा, X0 into I0 और certainly J X0 into I0। तो देखिए J X0 into I0 ऐसा इतना वोल्टेज अपीयर होगा जिसको मैं VTH बोलूंगी। तो अब मैं JX0 को इधर लिख लेती हूँ और I0 का एक्सप्रेशन को कैसे फॉर्म करूंगी, तो ये जो I0 बहेगा वो V1 upon ये एंटायर इंपिडेंस होगा, मतलब तीनों सीरीज में, तो V1 divided by R1 plus J X1 X0 reactance part का एडिशन हो जाएगा। तो ये आपका I0 form हो गया। अब इसके बाद ZTH कैसे फॉर्म होगा, तो मैं ZTH जो फॉर्म करूंगी वो आपका हो जाएगा यहाँ से ओपन circuit टर्मिनल से झांकने पर जो इंपिडेंस नजर आएगा, पर कब, जब पूरे circuit को हम डीएक्टिवेट कर देंगे। डीएक्टिवेट कर देंगे मतलब सारे सोर्सेज को हम जीरो कर देंगे, तो वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट कर दूंगी। तो ये वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट करते से ही R1 X1 X0 के साथ पैरेलल में आ जाएगा। तो यहाँ से झांकने पर VTH जो नजर आएगा वो R1 plus j X1 का पैरेलल कॉम्बिनेशन j X0 के साथ होगा, तो ये ZTH होगा। R1 plus j X1 is in parallel with j X0। तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन को ओपन करके हम ऐसे लिखेंगे। पढ़ा चुकी हूँ बेटा मैं ये सब चीज़ें, आप मेरे Basicelectrical वाले DC circuit वाले प्लेलिस्ट में देखिएगा। और R1 और इस पूरे कॉम्बिनेशन का जो रियल पार्ट होगा उसको मैं RE1 बोल रही हूँ और रिएक्टिव पार्ट को मैं XE1 बोल रही हूँ। तो मैं ZTH को RE1 और JXE1 से रिप्रेजेंट कर रही हूँ। आप जब हम सम सॉल्व करेंगे तो इसको हम कैलकुलेट करेंगे ही बेटा। तो ये मेरा ZTH का रियल पार्ट हो गया, ये इमेजिनरी पार्ट हो गया जो VTH के साथ सीरीज में है। अब AB terminal के उधर जैसा अभी बताया कि रोटर जो लोड है हमारा इस induction motor का, उसको कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर जैसे ही हमने रोटर कनेक्ट कर दिया तो अब मैं निकालना चाह रही हूँ Torque का जनरल एक्सप्रेशन। Torque का जनरल एक्सप्रेशन मतलब PG air gap power हमें मालूम है, डिवाइडेड बाय ओमेगा एस करेंगे तो डेवलप Torque टाउ होता है। शुरू से बेटा बताती आ रही हूँ, जब से मैं Torque पढ़ा रही हूँ तब से मैं ये एक्सप्रेशन बताती आ रही हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने PG का एक्सप्रेशन आपको बताया था, तो 3 times of I2 dash square into R2 dash होता है डिवाइडेड बाय S, मतलब इसके नीचे S भी होता है बेटा, ये है, यहाँ ना लिख के तो आपको याद आ जाएगा। तो I2 dash square R2 dash by S, इसका 3 टाइम्स लेंगे तो ये PG power हो गई, डिवीजन में ओमेगा एस है तो वो लिख दिया। अब 3 अपॉन ओमेगा एस तो मैंने आगे रख लिया, R2 dash by S को भी मैंने साइड में कर लिया, और अब मैं I2 dash square current का एक्सप्रेशन लिख रही हूँ। तो इस circuit को देखते हुए मैंने I2 dash का एक्सप्रेशन लिखा था VTH square. अब बेटा फेजर का जब स्क्वायर होता है तो मैग्नीट्यूड का स्क्वायर हो जाता है, और इसका भी स्क्वायर जब डिनोमिनेटर में होगा तो वो अंडर रूट जो मैग्नीट्यूड होगा वो स्क्वायर से हट जाएगा, यहाँ पर भी स्क्वायर होगा।
ये इस तरीके से। वहां पे मैंने फेजर फॉर्म में I2 dash का एक्सप्रेशन लिखा है, यहाँ पर I2 dash square मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होगा, तो VTH के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर और इम्पिडेंस जो डिनोमीटर में है उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो वो हो जाएगा RE1 plus R2 dash by S plus XE1 plus X2 dash square, J तो हट जाएगा। circuits में AC circuits में ये सारी चीज़ें मैंने बताई हुई है आप लोगों को, तो आप प्लीज़ मेरे उन वीडियोस को रेफर करिएगा। तो इस तरीके से ये हमारा Torque का जनरल एक्सप्रेशन हो जाएगा जो किस पर डिपेंडेंट है, VTH पर, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट circuit के वोल्टेज पर। अब मैं इस VTH की जगह इस वोल्टेज को अगर सब्सटीट्यूट करती हूँ तो मुझे ये एक्सप्रेशन और जनरलाइज मैनर में मिल जाएगा, जो कि Torque जो किस पर डिपेंडेंट आ जाएगा V1। ये जो जनरलाइज Torque का एक्सप्रेशन आ गया, इसी से मैं स्टार्टिंग Torque भी निकाल सकती हूँ। कैसे? मैं S की वैल्यू को अगर 1 सब्सटीट्यूट कर देती हूँ, क्योंकि स्टार्टिंग मोमेंट पे S की वैल्यू 1 होती तो मुझे स्टार्टिंग Torque मिल जाएगा। मैक्सिमम Torque के एक्सप्रेशन को पता करने के लिए मुझे मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम की हेल्प लेनी पड़ेगी। मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम क्या कहती है? वो ये कहती है कि जब लोड इंपिडेंस इंटरनल इंपिडेंस के बराबर होता है तब मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होती है। अब यहाँ पे लोड इंपिडेंस मैं किसको कहूँगी? इसको, क्योंकि हमें कौन सी पावर ट्रांसमिट करके बतानी है? Active power. और ये पावर कौन सी होगी जिसको मैं कह रही हूँ कि मैक्सिमम पावर जब ट्रांसमिट होगी लोड को, और तब कब होगी ये मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट? जब लोड इंपिडेंस इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो। तो ये कौन सी मैक्सिमम पावर या कौन सी पावर मैक्सिमम होगी? तो बेटा वो वाली पावर मैक्सिमम होगी जो स्टेटर से रोटर की तरफ एयर गैप को क्रॉस करते हुए जाएगी। मतलब पीजी पावर जब मैक्सिमम होगी तब Torque मैक्सिमम होगा। पीजी मैक्सिमम जब होगा तब Torque मैक्सिमम होगा। और पीजी कब मैक्सिमम होगा? जब लोड इंपिडेंस की वैल्यू, ये लोड इंपिडेंस की वैल्यू किसके बराबर हो जाए? इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो जाए। जब लोड इंपिडेंस की वैल्यू इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो जाए तब मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होगी स्टेटर टू रोटर को। अब मैं एयर गैप पावर मैक्सिमम कब होगी ये देखना चाह रही हूँ, मतलब वॉट्स एयर गैप को क्रॉस करते हुए मैक्सिमम वॉट्स हमें पहुंचाना है R2 dash by S को। तो R2 dash by S की वैल्यू जब इंटरनल इंपिडेंस के बराबर होगी, और इंटरनल इंपिडेंस में मैं X2 dash को भी इंक्लूड कर दे रही हूँ क्योंकि ये circuit से बाहर नहीं है बेटा, ये circuit में ही है। तो मुझे जब मैक्सिमम वॉट्स इसको डिलीवर करना है तो इसका मैग्नीट्यूड इस इंपिडेंस के मैग्नीट्यूड के बराबर होना चाहिए, तभी मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होगी। यहाँ से यहाँ या यहाँ से यहाँ, मतलब जहां मैं डैश लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, यहाँ से भी मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होगी R2 dash by S को। तो PG जब मैक्सिमम होगा तब मैक्सिमम Torque डेवलप होगा, और PG maximum कब होगा, जब ये इंटरनल इंपिडेंस की वैल्यू लोड इंपिडेंस मतलब R2 dash by S के बराबर हो जाएगी, तब मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होगी। और जब ये मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होगी मतलब PG जब मैक्सिमम होगा तब Torque भी मैक्सिमम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये वो हालात है जब मैक्सिमम Torque डेवलप हो रहा होगा, और ये मैक्सिमम Torque डेवलप हो रहा है मतलब स्लिप कौन सी होनी चाहिए, ब्रेकडाउन Torque जिस पर अकर होता है, मतलब मैक्सिमम Torque जिस पर अकर होता है उस स्लिप को मैं SB नाम देती आई हूँ। तो ये SB slip हो जाएगी, मतलब R2 dash by SB मुझे रखना पड़ेगा, और ये लोड इंपिडेंस किसके बराबर कर रही हूँ मैं, इंटरनल इंपिडेंस के। इस वक्त PG maximum transmit होगी स्टेटर से रोटर की तरफ, यहाँ से भी मैक्सिमम ट्रांसमिट होगी और यहाँ से भी मैक्सिमम ट्रांसमिट होगी। अब बेटा ये कि PG maximum जो स्टेटर को क्रॉस करके रोटर तक पहुंच रही, मतलब X2 dash तक पहुंच रही, वही PG maximum X2 dash के आगे जाएगी R2 dash by S को। क्यों ऐसा बोल रही हूँ, सेम मैक्सिमम पावर स्टेटर से रोटर पर पहुंचेगी और X2 dash में कुछ भी कंज्यूम नहीं होगा। तो बेटा X2 dash reactive part है, उसमें कुछ भी वॉट्स कंज्यूम नहीं होता, PG itself is a watts. तो जो एयर गैप को क्रॉस करते हुए X2 dash तक PG max पहुंचेगी, वही उसके आगे R2 dash by S तक भी यही मैक्सिमम PG पहुंचेगी। और R2 dash by S की वैल्यू जब इस इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो जाएगी, R2 dash by S की वैल्यू जब इस इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो जाएगी, तो PG max R2 dash by S तक पहुंचेगा और साथ में मैक्सिमम Torque भी जनरेट हो रहा होगा। तो इस स्लिप की वैल्यू जो हो जाएगी SB R2 dash divided by under root RE square plus XC plus X2 dash whole square, ये स्लिप एट ब्रेकडाउन Torque या एट मैक्सिमम Torque वाली होगी। और इस स्लिप को जब मैं यहाँ सब्सटीट्यूट करती हूँ, यहाँ S की जगह वहां S की जगह, तो मुझे मैक्सिमम Torque का एक्सप्रेशन मिल जाएगा जो कि ये होगा। आपको मैक्सिमम Torque का एक्सप्रेशन डिराइव करने को इक्विवेलेंट circuit से कम आता है, आप इसे याद भी कर लीजिएगा और वैसे आप डिराइव करना चाहे तो कर भी सकते हैं, पर ये बहुत लीस्ट इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने डायरेक्ट एक्सप्रेशन लिख दिया। हाँ, प्रॉब्लम्स में ये कैलकुलेशन मैं ज़रूर करूंगी, पूरा कैलकुलेशन यहाँ से यहाँ तक, मतलब मैं मैक्सिमम Torque के एक्सप्रेशन को इससे इवैल्यूएट करूंगी, यहाँ पर SB को सब्सटीट्यूट करके प्रॉब्लम्स में, तो तब मैं हैंडल कर लूंगी इस चीज़ को। अब कोई मुझसे ये भी पूछ सकता है कोई स्टूडेंट की मैडम मैकेनिकल लोड को कब मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होगी या कब मैकेनिकल मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा। तो बेटा मैकेनिकल मैक्सिमम आउटपुट इस लोड को R2 dash by R2 dash into 1 minus S upon S को मैक्सिमम पावर तब डिलीवर होगी, मतलब यहाँ से मैक्सिमम पावर PM। अब मुझे कहना चाहिए PM maximum कब होगा, तो PM maximum जब होगा, ये भी मैं बता दूं आपको, for PM to be maximum ये कब होगा, जब मैकेनिकल को रिप्रेजेंट करने वाला ओम्स या इंपिडेंस इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो जाएगा, तब मैक्सिमम पावर डिलीवर होगी मैकेनिकल लोड को। मतलब R2 dash 1 minus S upon S की वैल्यू किसके बराबर हो जाए, इस पूरे इंटरनल इंपिडेंस के बराबर हो जाएगी। मतलब RE1 plus R2 dash whole square plus XE1 plus X2 dash whole square के बराबर, जब ये दोनों बराबर होंगे तब इसको मैक्सिमम मैकेनिकल पावर ट्रांसमिट होगी, ये है। और उस वक्त की स्लिप, इसको मैं SM बोल देती हूँ, M for maximum mechanical load delivery, ऐसा मैं बोल सकती हूँ। तो बेटा पर इन हालातों में क्या होता है, जब भी मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट होती लोड को, उस वक्त मशीन की इफिशिएंसी या सिस्टम की इफिशिएंसी 50% ही होती। ये सारी चीज़ें मैंने मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम जब पढ़ाई थी तब मैं बता चुकी हूँ। तो जब मशीन की इफिशिएंसी, induction motor की इफिशिएंसी सिर्फ 50% होगी, तो ऐसा लोड हम सप्लाई करना बिल्कुल नहीं चाहेंगे। हम कैसा लोड सप्लाई करना चाहेंगे, जिस पर इफिशिएंसी मैक्सिमम हो या बेस्ट हम फंक्शनिंग ले पाए अपने डिवाइस की, अपने इक्विपमेंट की। मतलब induction motor की मतलब स्लिप 2 to 8% होना चाहिए, उस पर हमें बेस्ट इफिशिएंसी मिलती है induction motor की। तो मैं मैक्सिमम मैकेनिकल पावर ट्रांसमिट करने वाले हालातों में induction motor को कतई रन नहीं करूंगी। ये हमारे लिए यूजलेस वे है। हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि मैक्सिमम Torque जनरेट हो, और मैक्सिमम Torque तब जनरेट हो सकता है जब मैक्सिमम पीजी हो, और मैक्सिमम पीजी कब हो सकता है, इन हालातों में हो सकता है। तो हम stator to rotor maximum air gap power watts वाली ट्रांसमिट कर सकते हैं इन हालातों में। तो उम्मीद है आपको ये पूरा analysis of equivalent circuit of three phase induction motor समझ में आया होगा, जो लास्ट वीडियो से कंटिन्यू किया था मैंने। लास्ट वीडियो में मैंने आपको करंट जनरलाइज Torque का एक्सप्रेशन जो E1 पर डिपेंडेंट था ऐसा बताया था, और मैंने रोटर कॉपर लॉसेस की भी बात की थी। और आज मैंने आपको थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट्स डिराइव किया थ्री फेज induction motor के इक्विवेलेंट circuit से और आपको जनरलाइज Torque का एक्सप्रेशन बताया। फिर मैंने मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम की मदद से मैक्सिमम Torque का एक्सप्रेशन बताया। साथ में मैंने ये भी कहा कि यहाँ पर S की वैल्यू 1 रख दोगे तो आपको स्टार्टिंग Torque का एक्सप्रेशन मिल जाएगा। और साथ में मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम दो तरीके से मैंने अप्लाई की। एक बार मैंने यहाँ से मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट करवाई इसको, और एक बार मैंने यहाँ से मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट करवाई R2 dash into 1 minus S upon S को। पर यहाँ से मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट करवाना हमारे लिए यूजलेस है, क्योंकि इन हालातों में स्लिप फ्रीक्वेंसी not frequency efficiency जो होती है induction motor की वो मात्र 50% हो जाती है। तो यहाँ से मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट करवाना हमारे लिए यूजलेस है। हम ये वाली मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट करवाना बेस्ट समझते हैं induction motor की फंक्शनिंग के लिए। तो उम्मीद है आपको मेरा थॉरो एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। प्लीज़ मेरे आज के वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो से आप अपने बेसिक कॉन्सेप्ट से लेकर टफ कॉन्सेप्ट्स तक सारे क्लियर कर सकते हैं मेरे वीडियोस की मदद से। तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब अपने फ्रेंड्स से भी करवाइए, आपके बैचमेट से भी करवाइए, और जो स्टूडेंट्स टेक्निकल इंटरव्यूज़ की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी मेरे वीडियोस बहुत हेल्प करेंगे। Thank you.